सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। आप सभी का हमें बहुत सारा प्यार मिल रहा है, इसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप अपना प्यार इसी तरह हमारे लिए बनाए रखेंगे और मैं भी दीदी आपके लिए जो भी योजनाएं आ रही हैं उसके बारे में विस्तार से जानकारियाँ देती रहूँगी। तो चलिए दीदी, आज का टॉपिक हमारा है सीसीएल। जी हाँ, बैंक द्वारा CCLका ऋण जो हम लोग के SHG में आता है। जी हाँ, अगर दीदी आप स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ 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 दीदी सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपसे विनम्र निवेदन भी है कि आपके व्हाट्सएप मैसेज जितने भी हैं आप सेंड कर दीजिए और सभी गरीब महिलाओं को हमारे बारे में बताइए। जी हाँ, हमारे Prerana tv Channel के बारे में बताइए कि यहाँ पे SHG के, जी हाँ, SHG से रिलेटेड हर प्रकार की जानकारियाँ उपलब्ध है। आपको अगर आपके समूह में कोई दिक्कत हो रही है तो हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकती हैं, कॉल्स भी कर सकती हैं। जी दीदी, हमारा नंबर नोट कर लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. जी हाँ, ये हमारा मोबाइल नंबर है। आप कॉल करिएगा तो आपकी जो भी समस्या होगी उसका हल मैं ज़रूर करूँगी। तो दीदी ज़्यादा नहीं बात करूँगी, आज मेन टॉपिक की तरफ आती हूँ। जी इस दीदी आप सभी से निवेदन है कि इस वीडियो को स्किप बिल्कुल ही मत कीजिए। जी हाँ, आप खुद भी देखिए और दूसरे दीदियों को भी दिखाइए, तब उनका मनोबल बढ़ेगा SHG चलाने के लिए। SHG को बंद कभी मत करिए। आप एक दूसरे से समूह में बैठक करके चर्चा करिए, वार्तालाप करिए, एक दूसरे दीदी को समझिए और अच्छे से समूह को चलाइए। समूह को चलाने का पांच सूत्र नियम जो है, जो उसका पालन करना बहुत ही ज़रूरी है। जी हाँ, साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पांच सूत्रों को पालन करते हुए आप ज़्यादा से ज़्यादा ऋण प्राप्त कर सकते हैं। आपको दीदी मैं बता दूं कि आपके समूह में, जी हाँ, स्वयं सहायता समूह में आने वाला फंड कौन-कौन सा होता है। जी हाँ, पहले आता है स्टार्टअप फंड। जी हाँ, अगर आपको फ्री रजिस्टर, जी हाँ, फ्री रजिस्टर अगर मिला है तो आपके खाते में पंद्रह सौ रुपये स्टार्टअप फंड आएंगे। अगर नहीं तो अगर रजिस्टर नहीं मिला है तो पच्चीस सौ रुपये फंड आएंगे। वैसे दीदी सभी के खाते में पंद्रह सौ ही आते हैं क्योंकि रजिस्टर ब्लॉक द्वारा फ्री दी जाती है। जी हाँ, अनुदान है, फ्री दी जाती है पहली बार। जब आपको पहली बार रजिस्टर मिलेगा समूह स्टार्ट करने के लिए तो पहली बार रजिस्टर फ्री मिलता है। इस बात को ध्यान दें, सभी दीदियों से शेयर कर दें, किसी को पैसा नहीं देने की है ज़रूरत। आप लोग पहली बार अनुदान राशि से जो है रजिस्टर मिलता है। उसके बाद आपके समूह में स्टार्टअप फंड पंद्रह सौ आता है। उसके बाद दीदी आपके समूह में आरएफ का पैसा आता है। जी हाँ, रिवॉल्विंग फंड, चक्रीय निधि जिसे कहते हैं। उस पैसे को किसी को देना नहीं है। जब आपके समूह में पैसा आ जाए उस पैसे को लेकर आप लेन देन करेंगी और आगे बढ़ेंगी। जी हाँ, और इस पैसे को किसी दीदी को भी देने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद आ जाता है सीआईएफ धनराशि। जब सीआईएफ धनराशि आ जाए तो इस पैसे को आप अपने समूह में तब तक लेन देन करते रहिए जब तक आपका ग्राम संगठन न बन जाए। अगर आपके यहाँ पहले से ग्राम संगठन बना है तो नियोजन के अनुसार आप जो है ग्राम संगठन में प्रतिमाह पैसा जमा करेंगे। जी हाँ, मूलधन और ब्याज दर। इसके बाद आती है CCL की बारी। जी हाँ, CCL की बारी, बैंक द्वारा ऋण। जी हाँ, आज इसके बारे में मैं विस्तार से बताऊँ कि अंत तक वीडियो जरूर देखें कि चार परसेंट वार्षिक ब्याज पर मिलता है। जी हाँ, कैसे, पूरा वीडियो स्किप ना करें, देखें जरूर। केंद्र सरकार द्वारा, जी हाँ, केंद्र सरकार और स्थानीय सरकार द्वारा प्रायोजित योजनाएं हैं कौन सी? जी हाँ, ब्याज अनुदान की शुरुआत, ब्याज अनुदान की शुरुआत। जी हाँ, पहले हमारे सम, समूह में नाम था एन आर एल एम। जी हाँ, जिसको बदलकर बाद में डे एन आर एल एम रख दिया गया, दीनदयाल अंत्योदय योजना। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन। जी हाँ, डे एन आर एल एम के पास ब्याज अनुदान का प्रावधान है। जी हाँ दीदी, डे एन आर एल एम के पास ब्याज अनुदान का प्रावधान है, जो उधार देने की दर और सात प्रतिशत के बीच अंतर की भरपाई करती है। जी हाँ, सात प्रतिशत के बीच अंतर की भरपाई करती है। यह महिला SHG, जी हाँ, स्वयं सहायता समूह द्वारा बैंकों, वित्तीय संस्थाओं से लिए गए ऋण, जी हाँ, लिए गए सभी ऋणों को, लिए गए सभी ऋणों पर उपलब्ध है, जिसमें प्रति SHG, जी हाँ, प्रति SHG हर स्वयं सहायता अधिकतम राशि तीन लाख रुपए है। जी हाँ, अधिकतम राशि तीन लाख रुपए है। आपके समूह में तीन लाख रुपए अवश्य दिए जाएंगे। यह पूरे देश में दो प्रकार से उपलब्ध होगी। जानिए दीदी कैसे।
150 निर्धारित जिलों में 150 निर्धारित जिलों में बैंक महिला SHG, जी हाँ, महिला SHG को कुल तीन लाख रुपए का ऋण सात प्रतिशत की दर पर देंगे। जी हाँ, ध्यान दें, तीन लाख रुपए का ऋण सात प्रतिशत की दर पर देंगे। शीघ्र भुगतान करने पर, इस बात का विशेष ध्यान दें, शीघ्र भुगतान करने पर SHG को अतिरिक्त तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान भी दिया जाएगा, जिसके, जिससे प्रभावी ब्याज दर घटाकर चार प्रतिशत रह जाएगी। इस बात का विशेष ध्यान दें दीदी, अगर आप समय से ऋण वापस कर देंगी, समय से जल्दी ऋण का भुगतान कर देंगी तो आपके SHG को अतिरिक्त तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान भी दिया जाएगा। तो हो गई ना खुशी की बात। अगर आप समय से SHG को मीटिंग करेंगी, समय से लेन देन करेंगी और समय से ब्याज का भुगतान कर देंगी तो आपके SHG में तीन प्रतिशत ब्याज अनुदान भी दिया जाएगा, जिससे प्रभावी ब्याज दर घटाकर चार प्रतिशत रह जाएगी। शेष जिलों में भी डे, जी हाँ, शेष जिलों में भी डे एनआरएलएम अनुपालक, ध्यान दें, शेष जिलों में भी डे एनआरएलएम अनुपालक महिला SHG SRLM के पास पंजीकृत किया जाएगा। ये SHG तीन लाख रुपए तक के ऋण पर उधार दर और सात प्रतिशत के बीच अंतर तक ब्याज अनुदान के लिए पात्र हैं, परंतु यह संबंधित एस आर एल एम द्वारा निर्धारित मानदंडों के अधीन होगा। योजना का यह हिस्सा देश भर में, जी हाँ, यह हिस्सा देश भर में वर्ष 2015 से 16 में 150 निर्धारित जिलों के साथ एसआरएलएम द्वारा परिचालित किया जाएगा। ध्यान दें दीदी, और इसमें ऋण दीदी 20 लाख तक दिया जाता है। जी हाँ, लेकिन इसकी राशि सात परसेंट ही रहेगी। लेकिन तीन लाख तक अगर लोन रहेगा तो आपको समय पे अगर भुगतान कर दीजिएगा तो चार परसेंट होगा।
तो जैसे कि मैंने हर वीडियो में आपको बताया है कि महिला स्वयं सहायता समूह में जो है एक परसेंट से ब्याज दर लगता है। जी हाँ, हम अपने समूह के अंदर सभी दीदियों से एक परसेंट ब्याज दर लेते हैं, लेकिन मासिक लेते हैं। जी हाँ दीदी, महीने में पाँचवें हफ्ते में हम लोग ऋण वापसी कराते हैं। जब पाँचवें हफ्ते में ऋण वापसी कराते हैं तो हमारा वह तेरह परसेंट हो जाता है। जी हाँ, क्योंकि महीने महीने दर महीने लेने पर बारह महीने आते हैं। अब पाँचवें हफ्ते जब हम वापसी कराते हैं तो तेरह महीने हो जाते हैं। जी हाँ, आप कभी भी अपने समूह में बैठक करके जोड़िए। अगर आप महीने दर महीने लेती हैं तारीख दर तारीख तो आपका बारह महीना पड़ता है, और अगर आप पाँचवें हफ्ते करके लेती हैं तो आपका तेरह महीना पड़ता है। तो आपको समझ में आ रहा है हमारी बात दीदी? एक लाख जैसे है तो उसका अगर एक हज़ार ब्याज आया एक परसेंट से तो साल भर में तेरह हज़ार रुपया जो है आपके समूह में आया। और आपने बैंक को कितना देना है? आपको वार्षिक देना है, वार्ष में, वर्ष भर में चार परसेंट, तो चार हज़ार जो है आपने बैंक में जमा कर दिया ब्याज। मूलधन तो वापस किया ही किया, लेकिन चार परसेंट ब्याज आपने जमा किया तो चार हज़ार आपने जमा कर दिया, तब भी तो आपके पास सात परसेंट बचे। जी हाँ, जैसे कि दीदी मैंने आपको बताया कि तेरह तेरह महीने में आपने तेरह हज़ार उतार लिए। जी हाँ, पाँचवें हफ्ते पाँचवें हफ्ते करके जब आप लेंगी एक एक हज़ार तो आपके पास तेरह हज़ार रुपया उतरेंगी समूह के बैठक में ब्याज वापसी। और आपने बैंक को दिया चार परसेंट, चार हज़ार रुपये दे दिए, तो आपके पास नौ हज़ार बचे। तो ये नौ हज़ार किसका है? ये नौ हज़ार आपके समूह का पैसा है। इस बात को विशेष ध्यान, बोलते हैं सभी लोग कि जो एक परसेंट पे रहेगा तो हमें क्या फ़ायदे हैं, तो यही है फ़ायदा। हमने आपको यहाँ एक लाख का ही उदाहरण दिया है कि अगर आप एक लाख रुपया बैंक से ब्याज लेते, मूलधन लाते हैं, अपने समूह में दीदियों को देते हैं और समय से वापस करके जमा कर देते हैं। नियम अनुसार नियम अनुसार जब आप जमा कर देंगे तो बैंक जो है चार परसेंट ही लेगा और नौ परसेंट आपके समूह में रहेगा। क्योंकि अगर आप महीने दर महीने लेते तो बारह महीना पड़ता, लेकिन हमारे SHG में पाँचवें हफ्ते में ऋण वापसी होता है, इस वजह से तेरह महीने पड़ते हैं। तो तेरह महीने में तेरह हज़ार हो जाएंगे, चार हज़ार आप बैंक को देंगे, आपके पास नौ हज़ार शेष बचेंगे। ये शेष पैसा किसका है? हमारे SHG का, हमारी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को। जी हाँ, हमारे स्वयं सहायता समूह की महिलाओं का है।
तो यही सारे पैसे आप सोचिए, हर साल आपका बचेगा। एक लाख अगर आपने डिवाइड करके बांटा है तो नौ हज़ार रुपया सालाना ऐसे ही बढ़ेगा और उसके साथ आप जो अपना खुद का बचत करती हैं वो भी पैसा बढ़ेगा। उस बचत पे जो ऋण देती हैं उसका भी ब्याज आपको मिलेगा। और फिर जब नौ हज़ार एक साल में बच गया, फिर वो नौ हज़ार किसी दीदियों को देंगी तो उसका भी ब्याज बनेगा। इसी प्रकार दीदी आपके समूह में ढेर सारे पैसे हो जाएँगे। एक समय ऐसा भी आएगा कि आपको बैंक से ऋण लेने की ज़रूरत ही नहीं होगी। आपके पास खुद का बचत, खुद का ब्याज, खुद का ऋण होगा और आपका समूह बहुत तेज़ी से ग्रो करेगा, प्रोग्रेस करेगा। तो आप सभी दीदियों से अनुरोध है अपने SHG को न छोड़ें, स्वयं सहायता समूह को अच्छे से चलाएं। अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है, अड़चन आ रही है, कोई समस्या आ रही है तो हमसे कांटेक्ट कर सकती हैं। तो आज के वीडियो में बस दीदी इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दें। सभी दीदियों को शेयर करें क्योंकि सबको जानने की है आवश्यकता समूह के बारे में। आज के वीडियो में दीदी इतना ही, धन्यवाद।